अवाम से इलेक्शंस हो, अवाम फैसला करे कि वो किसको चाहती है।
कि हम नेशनल असेंबली में धरना देंगे।
कौमी असेंबली हॉल की बिजली बंद कर दी गई है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News eighteen India, आपके साथ मैं हूं सबीना तामंग देशमुख। आज बात पाकिस्तान में चल रहे the great political ड्रामे की। पाकिस्तान की संसद में आज पक्ष और विपक्ष के बीच में जोरदार तकरार हुई। विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव को डिप्टी स्पीकर ने खारिज कर दिया और इमरान खान की अपील पर राष्ट्रपति ने नेशनल असेंबली भंग कर दी। इस दौरान वहां की संसद में अनोखा मंजर दिखाई दिया। पाकिस्तान की संसद में इमरान खान की महिला सांसद बूट पॉलिश का इशारा करती नजर आई। दरअसल नवाज शरीफ के परिवार को चिढ़ाने के लिए इमरान खान की महिला सांसद ने बूट पॉलिश का यह इशारा किया, जो इस वक्त आप देख भी रहे हैं। इमरान खान हमेशा से शरीफ परिवार पर विदेशियों के बूट पॉलिश का आरोप लगाते रहे हैं, यानी कि इसे चमचागिरी के तौर पर दिखाते रहे हैं और यही वजह रही कि महिला सांसद की तरफ से एक बार फिर चिढ़ाने की कोशिश इशारों इशारों में बूट पॉलिश के जरिए की गई। तो इमरान खान के मंत्री का ये बड़ा बयान यहां पर किस तरह से सामने आया वो भी आपको बताएंगे। Sheikh Rasheed का बयान जो है उसका जिक्र यहां पर हम कह रहे हैं, लेकिन जिस तरह से बूट पॉलिश करती हुई महिला सांसद यहां पर नजर आ रही हैं, दरअसल नवाज शरीफ का मजाक यहां पर उड़ाया गया है और इसी के साथ ये बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह से नवाज शरीफ विदेशियों का की चमचागिरी करते रहे हैं, उन्हें खुश करने में अपना वक्त जाया करते रहे हैं, क्योंकि इस बात का जिक्र पाकिस्तान में लगातार किया जाता रहा है और उन्हीं का मजाक उड़ाते हुए इमरान खान की महिला सांसद भी कुछ नजर आई। ये संसद के अंदर की तस्वीर इस वक्त आपके सामने मौजूद है, जहां पर हो हल्ला हुआ, कुछ और तस्वीरें भी सामने आई और इस बीच बूट पॉलिश करती हुई जब महिला सांसद नजर आई तो उसके पीछे का मकसद यही था कि नवाज शरीफ का जो मजाक यहां पर उड़ाया जा रहा है, विदेशियों के साथ में जो ताल्लुकात उनके उनकी तरफ से किए जाते रहे हैं, उनकी जो ये तस्वीर यहां पर छवि बनती रही है, इमरान खान ने इसका भी जिक्र कई बार किया है, उनके जो आसपास से जुड़े सांसद रहे वो भी इस बात का जिक्र कई बार करते रहे हैं। और एक बार फिर से देखिए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में सियासी भूचाल मचा हुआ है, इमरान खान ने मास्टर स्ट्रोक के जरिए नब्बे दिन के अंदर अब चुनाव तो यहां पर करवाने की तस्वीर बना दी और साथ ही संसद भी भंग करवा दी है। सिफारिश जिस तरह से राष्ट्रपति के जरिए की गई और उसके बाद राष्ट्रपति ने इस सिफारिश को माना भी।
और सीधा रुख इस वक्त की बड़ी खबर की तरफ करेंगे। इमरान खान के मंत्री का बड़ा बयान सामने आया है। Sheikh Rashid ने कहा कि विपक्ष के चेहरे पर कालिख है, अब चेरी ब्लॉसम मैदान में आए। देखिए, अभी अब आपने महिला सांसद को सुना भी, जिस तरह से बूट पॉलिश करते हुए चेरी ब्लॉसम का वो बार बार जिक्र कर रही थी, नारा लगा रही थी। उसके बाद Sheikh Rashid का यह बड़ा बयान यहां पर सामने आया।
वज़ीर आज़म होंगे और उनको काफ़ी सारे काम करने हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा वो सर आंखों पे होगा। मैं समझता हूँ अपोजिशन अपनी सियासी मौत मर गई है, उनमें अवाम के जाने की सकत नहीं है और जिन लोगों ने बीस बीस करोड़ रुपया खाया है उनके चेहरे सियासी तौर पर काले हो जाएंगे, कालक फिर जाएगी, हलकों में जाने की पोजीशन नहीं है। और चेरी ब्लासम जो बड़े चैंपियन बनते थे, यूं यूं यूं।
और पाकिस्तान की संसद को राष्ट्रपति ने भंग कर दिया, जिसके बाद वहां पर नब्बे दिन में अब चुनाव होंगे। और इससे पहले पाकिस्तान की संसद के डिप्टी स्पीकर ने इमरान सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को खारिज करते हुए संसद की कार्यवाही को पच्चीस अप्रैल तक के लिए स्थगित कर दिया था। इस दौरान संसद में अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाए गए। इमरान खान की पार्टी के सांसदों ने ये नारे यहां पर लगाए। ये चार तस्वीर इस वक्त पाकिस्तान की सियासी भूचाल से जुड़ी हुई इस वक्त आपके सामने मौजूद है, जहां पर विपक्ष एकजुट है, जहां पाक संसद को भंग कर दिया गया राष्ट्रपति के जरिए, क्योंकि सिफारिश इमरान खान की तरफ से की गई थी। अभी कार्यवाहक पीएम यहां पर इमरान खान बने रहेंगे। नब्बे दिन के अंदर अब ये चुनाव यहां पर होने हैं। विपक्ष गुस्से में है, नाराजगी है, धरना भी सामने आ रहा है। और सीधा रुख इस वक्त की बड़ी खबर की तरफ करेंगे। पाकिस्तान के इस पूरे सियासी हालात पर सुप्रीम कोर्ट की नजर बनी हुई है। विपक्ष की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में यह सुनवाई की तस्वीर सामने नजर आएगी। दरअसल पाकिस्तान में इस वक्त हालात सियासी तौर पर बेहद खतरनाक बने हुए हैं। विपक्ष जहां पर गुस्से के चलते धरने पर बैठा हुआ है, तो वहीं इमरान खान का मास्टर स्ट्रोक जरूर काम करता हुआ नजर आया। मुसीबत टली नहीं है, लेकिन इतना जरूर कहा जा सकता है कि पाकिस्तान की सियासत में यह फिलहाल इमरान खान के पक्ष में जाता हुआ नजर आएगा। यह विपक्ष ने भी नहीं सोचा होगा और यही वजह है कि कानूनी तौर पर अब यह पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट की चौखट में नजर आ रहा है। पी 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 के वकील जो है वो सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त मौजूद है, जहां पर एक एक मुद्दे जो कानूनी दांव पेचों से गुजरकर पाकिस्तान की सियासत में अपनी आज की अलग कहानी निकल, निकल लिखते हुए नजर आएंगे। नजर इस पर बरकरार है। तो अब देखिए, पाकिस्तान में सियासी भूचाल यहां पर बेहद तेजी के साथ डटा हुआ नजर आ रहा है और पाकिस्तान में सियासी संकट के बीच न्यूज अठारह पी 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 नेता बिलावल भुट्टो से खास बातचीत करता हुआ नजर आया। क्या कुछ इस दौरान कहा बिलावल भुट्टो ने, सुनिए आप भी।
हम इधर बैठे हैं, हम पार्लियामान में अपने एहतजाज भी रिकॉर्ड कर रहे हैं। हमने मुतालबा किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से और सारे इदारे जिनका जिम्मेदारी है पाकिस्तान का आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना और पाकिस्तान का आइन पर इम्प्लीमेंट करना, कि पाकिस्तान का आइन का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और हमारा अदम एतमाद लीगल है उसको माना जाए। स्पीक जहाँ स्पीकर मौजूद नहीं, जहाँ डेप्यूटी स्पीकर मौजूद नहीं, उनका अपना आ, फैसला था कि अयाज़ सादिक साहब पैनल ऑफ चेयरमैन पे रखा जाए और हमने अपना हाउस का पॉलिसी फॉलो करते हुए चेयरमैन अयाज सादिक सादिक ने हमारा नेशनल असेंबली सेशन को चेयर भी किया, रूलिंग भी दिया, अदम एतमाद का वोट भी करवाया और ऑपोजिशन के हक में, अदम एतमाद के हक में हमने एक सौ पचानवे वोट्स भी गिनवाए हैं। आज हमारा उम्मीद है कि हमारा अदालत मौजूद है, आज़ाद अदलिया मौजूद है और वो किसी को ये इजाज़त नहीं देंगे कि गैर आईनी काम आ, आ, हो सके और वो जमहूरियत के साथ देंगे और आइन के साथ देंगे।
इमरान खान का सरप्राइज, राष्ट्रपति ने भंग की नेशनल असेंबली। इमरान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव खारिज।
स्पीकर ने उसको जो रिजेक्ट किया है,
इमरान के खिलाफ किसकी साजिश? अब सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान का पूरा विपक्ष। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान विपक्ष के चक्रव्यूह में घिर गए थे। विपक्ष ने नंबर गेम में इमरान को चारों तरफ से घेर लिया, लेकिन पाकिस्तानी संसद में इमरान के मास्टर स्ट्रोक से पूरा विपक्ष चारों खाने चित हो गया। सदन में पाकिस्तान के डिप्टी स्पीकर ने विदेशी साजिश का आरोप लगाकर अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कर दिया। साथ ही इमरान की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने असेंबली भी भंग कर दी है।
एडवाइस भेज दी है कि असेंबलियां डिसॉल्व करें। एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में हम डेमोक्रेट्स अवाम के पास जाएं, अवाम से इलेक्शंस हो, अवाम फैसला करे कि वो किसको चाहती है।
पाकिस्तान का पूरा विपक्ष संसद के अंदर और बाहर प्रदर्शन कर रहा है। पाकिस्तानी संसद में जोरदार हंगामा हुआ।
यूनाइटेड ऑपोजिशन ने यह फैसला किया है कि हम नेशनल असेंबली में धरना देंगे जब तक हमारा आईनी हक ना दिया जाए, और हम अपना लॉयर से इस वक्त आज ही अभी अभी सुप्रीम कोर्ट पहुंचेंगे कि हमारा पोलिंग, हमारा अदम एतमाद का वोट आज ही किया जाए।
विपक्ष पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान को घेरने की तैयारी में है।
और इंशाअल्लाह हम प्रेसिडेंट साहब को जब मेरा जब एडवाइस चला जाएगा, असेंबलीज डिसॉल्व हो जाएंगी और फिर आगे जो भी प्रोसीजर है अगले इलेक्शन का, केयर टेकर गवर्नमेंट का, वो अब शुरू हो जाए।
अब पाकिस्तान में तीन महीने के भीतर फिर से चुनाव कराए जा सकते हैं। फिलहाल इमरान की कुर्सी कुछ वक्त के लिए बच गई है, लेकिन जहां तक नंबर का खेल है उसमें इमरान पिछड़ गए हैं। राष्ट्रपति ने नेशनल और स्टेट असेंबली भंग कर दी है और अब जल्द ही चुनाव का ऐलान हो सकता है।
बड़ी खबर है ये इस वक्त की। पाकिस्तान में the great political drama लगातार जारी है। एक और जहां विपक्ष ने शहबाज शरीफ को पीएम चुनकर के संसद की कार्रवाई भी शुरू कर दी है असेंबली में, वहीं दूसरी ओर बिजली काट दी गई है। असेंबली में पाकिस्तान का पूरा विपक्ष जब मौजूद था तो उसकी बिजली ही काट दी गई है। विपक्ष ने शहबाज शरीफ को अपना प्रधानमंत्री चुना, आगे की कार्रवाई की और विपक्ष की ओर से दावा यह किया गया कि अविश्वास प्रस्ताव बाकायदा हुआ है, विपक्ष की इसमें जीत हुई है। लेकिन वहीं एक बड़ा पॉलिटिकल ड्रामा, इस संसद भवन की बिजली ही काट दी गई है। ऐसे में जबकि सिर्फ विपक्ष यहां भीतर मौजूद था, मसला अब भले ही सुप्रीम कोर्ट में है, उसे फैसला लेना है, लेकिन इमरान खान कह रहे हैं कि एक विदेशी साजिश नाकाम हुई है। लेकिन इस पॉलिटिकल ड्रामे में यह देखने को मिला कि जब संसद भंग कर दी गई इमरान की सिफारिश पर, तो पूरा विपक्षी संसद में मौजूद रहा और जब उन्होंने कार्रवाई अपनी सदन की आगे बढ़ाई तो उसकी बिजली ही काट दी गई। यानी कि बिजली गुल है लेकिन ड्रामा फुल है।
और आज सुबह से ही पाकिस्तान की संसद में ये पूरा घमासान जारी है। इमरान सरकार ने कैबिनेट भंग कराई तो विपक्ष ने खुद ही संसद में कार्यवाही शुरू कर दी। संसद भंग हुई तो इमरान कार्यवाहक पीएम बने। वहीं विपक्ष ने पलटवार करते हुए शहबाज शरीफ को प्रधानमंत्री और अयाज सादिक को स्पीकर बना दिया। इमरान खान की सिफारिश पर संसद भंग हुई तो नाराज विपक्ष ने संसद पर कब्जा कर लिया। इमरान खान ने विपक्ष के हर दाव को नाकाम किया तो विपक्ष सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। इमरान सरकार ने अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कराया तो विपक्ष ने इमरान खान और स्पीकर पर एक्शन की मांग की। तो कुछ इस तरह से पाकिस्तान में यह भूचाल सियासी तौर पर नजर आ रहा है।
पाकिस्तान में यह सियासी ड्रामा लगातार आगे बढ़ता चला जा रहा है और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की संसद भंग की सिफारिश को आखिरकार राष्ट्रपति ने मान लिया और संसद भंग कर दी है। वहां की राष्ट्रपति ने इमरान खान की इस सिफारिश को मंजूर कर लिया और संसद ही भंग कर दी। अब नब्बे दिन में वहां चुनाव होने हैं। इमरान खान ने यह दावा किया कि दरअसल यह एक विदेशी बड़ी साजिश थी जिसे नाकाम कर दिया गया है और एक फुल टॉस फेंकने की कोशिश इमरान खान की ओर से हुई है इस पूरे सियासी घटनाक्रम में, और वहां डिप्टी स्पीकर ने इस बात का ऐलान किया कि यह संसद भंग की जा रही है और ये एक विदेशी साजिश थी जिसे नाकाम कर दिया गया है। और अब जबकि संसद भंग कर दी गई है, इमरान खान की ओर से दावे ये हो रहे हैं कि ये एक विदेशी साजिश थी जिसे नाकाम किया गया। वहीं विपक्ष का हंगामा और विपक्ष ने पूरे संसद पर कब्जा कर लिया है। उन्होंने कहा है कि ये गैर संवैधानिक तरीके से कदम आगे बढ़ाया गया है। वहीं सुमोटो सुप्रीम कोर्ट ने अपना कदम आगे बढ़ाया और इस पूरे मामले पर अब सुप्रीम कोर्ट में भी पाकिस्तान में सुनवाई होगी।
एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी में हम डेमोक्रेट्स अवाम के पास जाएं, अवाम से इलेक्शंस हो, अवाम फैसला करे कि वो किसको चाहती है। कोई बाहर से साजिश और इस तरह के लोग, करप्ट लोग, पैसे की बोरियों से लोगों को खरीद के इस मुल्क की तकदीर का फैसला ना करें। वो लोग जो सारे अचकन सिलवा के बैठे हुए हैं और वो करोड़ों रुपया इन्होंने खर्च किया लोगों को खरीदने के लिए, ये सारा पैसा इंशाअल्लाह ज़ाया होगा। और जिन लोगों ने ये पैसा लिया है, मैं आप सबको कहता हूं कि को, कोई अभी भी कोई सवाब कमा लें, कि कोई पनाह गाह पे लगा दे, कोई यतीम खाना खोल दें, कोई गरीबों के लिए मैं पैसा डिस्ट्रीब्यूट करें। और मैं अपनी कौम को आज कहता हूं कि आप इलेक्शंस की तैयारी करें और आप आपने फैसला करना है। किसी बाहर की कुव्वत, किसी करप्ट लोगों ने फैसला नहीं करना कि इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा। आपने फैसला करना है इस मुल्क का। और इंशाअल्लाह हम प्रेसिडेंट साहब को जब मेरा जब एडवाइस चला जाएगा, असेंबलीज डिसॉल्व हो जाएंगी और फिर आगे जो भी प्रोसीजर है अगले इलेक्शन का, केयर टेकर गवर्नमेंट का, वो अब शुरू हो जाएगा। मैं अपनी कौम को मुबारक देता हूँ और मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि इतनी बड़ी साजिश जो जो मुल्क से की जा रही थी, एक इलेक्टेड बाईस करोड़ की कौम जिसकी इलेक्टेड हुकूमत को गिराने की कोशिश की गई है, इस साजिश से वो आज फेल हो गई है।
तो इससे पहले पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में डिप्टी स्पीकर ने इमरान सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कर दिया। डिप्टी स्पीकर ने पच्चीस अप्रैल तक नेशनल असेंबली की कार्यवाही को स्थगित कर दिया है, यानी कि पच्चीस अप्रैल तक के लिए नेशनल असेंबली की कार्यवाही स्थगित कर दी गई है। ये पाकिस्तान की राजनीति से जुड़ी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, क्योंकि सियासी भूचाल जिस तरह से नजर आ रहा है, दो तस्वीरें नजर आ रही है, जहां नब्बे दिन में अब चुनाव होंगे तो वहीं कानूनी तौर पर ही यह मामला सुप्रीम कोर्ट की चौखट पर मौजूद है।